अलो फ्रेंज मेरा नाम है सयद सौबान और आप देख रहे हैं जागरन जोश.com इस वीडियो में हम जानेंगे कि अंतराष्ट्री योग दिवस कब और क्यों मनाया जाता है अंतराष्ट्री योग दिवस संपूर्ड विष्व में मनाया जाता है और इसे विष्व योग दिवस भी कहते हैं क्या आप जानते हैं कि योग की शुरुवात कहां से हुई, कब हुई, इसके पीछे क्या इतिहास है 21 जून को ही क्यों मनाया जाता है अंतराश्टिय योग देवस योग तन और मन से जुड़े तमाम तरह के रोग और विकारों को दूर कर मनुष्ट का जीवन आसान कर देता है ये मानव की हर तरह की शुद्धी का आसान उपकरण है योग विज्ञान में जीवन शैली का पूर्ण सार समाहित किया गया है ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि योग एक ताचीन शारिरिक, मानसिक और आध्यात्मिक अभ्यास है जो लोगों को शान्ती, आत्मिश्वास और साहस देता है जिसके माध्यम से वो बेतर तरीखे से गतिवीदिया कर सकते है दुनिया भर में योग विभिन रूपों में प्रचलित है सबसे पहले देखते हैं कि अंतराश्ठी योग दिवस कब मनाया जाता है लोगों के स्वास्थ पर योग के महत्व और प्रभावों के बारे में जागुकता फैलाने के लिए हर साल 21 जून को अंतराश्ठी योग दिवस मनाया जाता है पहली बार इसे 21 जून 2015 को मनाया गया था योग शब्द संस्थित से लिया गया है जिसका अर्थ है शामिल होना या एक जुट होना इसकी पहल भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 सितंबर 2014 को United Nations General Assembly में अपने भाशर से की थी और इसी वज़ाद से 21 जून को अंतराश्ठी योग दिवस घोशित किया गया United Nations में 193 मेंबर्स द्वारा 21 जून को अंतराश्ठी योग दिवस को मनाने के प्रस्ताव को 11 दिसंबर 2014 को मन्जूरी मिली दी United Nations General Assembly में नरेंद्र मोदी ने कहा योग भारत की प्राजीन परंपरा का एक आमोले उपहार है ये मन और श्रीर की एकता का प्रतीक है विचार और कार, सैयम और पूर्ती, मनुष और प्रकृती के बीच सामन जस्यूर स्वास्त और कल्यार के लिए समगर दिश्ट्रिकोर पैदा करता है ये अभ्यास के बारे में नहीं बलकि अपने आप दुनिया और प्रकृती के साथ एकता की भावना को खोचने के लिए है हमारी जीवन चैली बदल कर और जेतना पैदा करके ये जलवायू परिवर्तन से निपटने में हमारी मदद कर सकता है आए हम अंतराष्ट्री योग दिवस को अपनाने की दिशा में काम करें इनाइडे नेशन जनरल असेमली के अद्दक स्याम औफ कोटसा ने 21 जून को अंतराष्ट्री योग दिवस मनाने की घोशना की और 170 से अधिक देशों ने इस योग दिवस के प्रस्ताव का समर्थन किया जिससे ये सामने आया कि लोग भी जानते हैं कि योग के कई लाब हैं जिन में से कुछ द्रिश्य और कुछ अद्रिश्ट होते हैं क्या आप जानते हैं कि योग कहां से आरंग गुआ? पूर्व वैदिक काल से ही भारत में योग की शुरुवार्त मानी जाती है ये हजारों सालों से भारतियों की जीवन शैली का हिस्सा बना हुआ है योग भारतिय संस्कृति और सब्रता का एहम हिस्सा है जिसमें मानता के दोनों भौतिक तत्मों और अध्यात्मित उत्थानों के गुण है ये ज्ञान, कर्म और भक्ति का आदर्श मिशन है भारत में महरेशी पतंजली का योगदान महत्पूर्ण है उन्होंने ही योग सूत्रों में योग मुद्राओं या प्रधाओं का सहिता बद और विवस्थित किया है 1893 में अमेरिका के शिकागो में विश्व धर्म संसर्थ को स्वामी विवेकरनन ने संबोधित किया था जिसमें उन्होंने उस समय के आधूनिक योग में पश्चिमी दुनिया का योग से परिचे करवाया था उसके बाद कई पूर्व गुरुओं व योगियों ने दुनिया भर में योग का प्रसार किया और बड़े पैमाने पर लोगों ने इसको सुईकार करना शुरू किया यहां तक कि योग को एक विशे के रूप में भी अध्यन किया जाने लगा और फिर ये सामने आया कि योग के काफी दीरगाकालिक फायदे होते हैं पिछले 50 सालों में ये एक अंतराश्य घटना ही नहीं बलगी पूरी दुनिया के हजारों लाखों लोगों ने इसको अपने दिन चर्य का हिस्सा बनाया है और काफी लाब उठाये हैं आये अब जानते हैं कि आखिर 21 जून को ही योग उत्सव का दिन क्यों चुना गया 21 जून सद्गूरों को शर्द्रांजली देने के लिए चुना गया है इस दिन ग्रीश्प सक्रांती होती है जब सूरी धरती की दिश्टी से उत्तर से दक्शिण की योड़ चलना शुरू करता है जानि सूरी जो अब तक उत्तरी गुलार्ड में था अब दक्श्णी गुलार्ड की तरफ बढ़ना शुरू होता है योग के नजरिये से ये समय संक्रमर काल होता है यानि रूपांतरण के लिए बेटर समय होता है इसलिए 21 जून अंतराश्टिय योग दिवस के रूप में चुना गया है संक्रांती या उत्तरयान के समय आदी योगी ने रक्षिन की तरफ प्रस्थान किया और सबसे पहले उनकी नजर सब्त रिश्यों पर पड़ी जो की आगे जाके इनके पहले शिश्य बने जिन्नोंने दुनिया के कई हिस्सों में योग के विज्ञान का प्रचारबसार किया ये अद्बुत बात है कि 21 जून मानव के इतिहास में इस महत्पूर घटना को चिनहित करता है उत्तरे गोलार्द में ये तारीक पूरे वर्ष का सबसे लंबा दिन भी है और दुनिया के कई हिस्सों में इसका विशेश महत्प है आई अब जानते हैं कि अंतराश्ट्रे योग दिवस मनाने की बीचे क्या उतेश है लोगों को योग के फायदे के बारे में जागरुख करना और उनको फ्रक्रती से जोड़ना पूरे विश्व भर्ग में स्वास से चनौती पूर्ण बीमारियों की दर को घटाना पूरे विश्व में वृध्धी विकास और शांति को फैलाना लोगों को शारिरिक और मासिक बीमारियों के प्रतीच जागरुख बनाना और योग के माध्यम से इसका समाधान उपलप्त कराना आज जानते हैं कि अंतराश्टी योग दिवस 2019 की थीम क्या होगी अंतराश्टी योग दिवस 2019 की थीम है Climate Action अंतराश्टी योग दिवस 2018 की थीम थी शांति के लिए योग अंतराश्टी योग दिवस 2017 की थीम थी स्वास्थ के लिए योग अंतराश्टी योग दिवस 2016 की थीम थी जिवाओं को जोडे अंतराश्ट्री योग दिवस 2015 की थीम थी सामंजसे और शांती के लिए योग आई अब जानते हैं कि योग के क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं योग से शरीर और मन दोनों ही स्वस्थ होते हैं अगर नियमित योग अभ्यास किया जाए तो सभी स्वास्थ चुनोतियों को पाल लगाया जा सकता है योग से मानसिक ही नहीं बलकि शांती पूर्वक बातावर्ण भी होता है हमारी बदलती जीवन शैली के लिए भी योग करना अनिवार है ये हमें जलवायू परिवर्थन से निपटने में मदद कर सकता है योग से शरीर में लचीला पन और मास्पेशों में ताकत आती है रेस्पिरेशन, उर्जा और शक्ति का विकास होता है मेटबॉलिजम को बैलेंस रखता है वजन कम करने में और कार्डियो सिस्टम को सुष्ट रखने में मदद करता है इसमें कोई संदे नहीं है कि दुनिया भर में सुष्ट चुनौती पूर बिमारियों को कम करने में योग मदद करता है ये लोगों को एक दूसरे के साथ जोड़ता है ध्यान का अभ्यास करने और तनाव में राहत पाने में मदद करता है ये स्वास्त और सतत स्वास्त विकास की सुरक्षा के बीच संबन्द प्रदान करता है इसलिए हमें नियमित रूप से योग का अभ्यास करना चाहिए और इसे अपने जीवन का हिस्सा बनाना चाहिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और इस वीडियो को शेर करना ना भूलें